दिप्य वच्छण सत्य वच्छण अमर वच्छ जीविर वच्छण दिब्य बचन, सत्य बचन, आमर बचन, जीविद बचन, साहिद अबामा बारीन अबामा बगाई रिजा निरिजा, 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 दिब्य बचन, सत्य बचन, आमर बचन, जीविद बचन, दिब्य बचन, दिप्यविटी तो प्रिये जनो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि जीवन में उन्नति आ जाएगी हर एक छोटे से छोटा मजदूरी करने वाला व्यक्ति भी प्रभू उसे ब्लेस करेगा चाहे उसका काम कितना ही छोटा क्यों ना हो वो उसे उन्नति प्रदान करेगा बस प्रभू से कहना मैं आपसे बाते करना चाहता हूँ मुझे कुछ करनी है बात दो लाईने प्रभू से कहें मुझे कुछ करनी है बात येशु आज तेरे साथ जब ये शुमसी आदत के अनुसार एक आंत में पहाड़ी पर जाया करते थे वो पिता से यूही बातें किया करते थे और वो पिता से पूछते थे कि पिता मुझे बता आज क्या होने वाला है आज तु कैसे अपनी महिमा प्रकट करेगा और पिता प्यारे भाईयो और बेनो मैं समझता हूँ कि जब येशु एकांत में प्रातना करता था तो येशु को ढारस बंधा के भेशते होंगे येशु चिंता ना कर मैं तेरे साथ रहूँगा जब तु कोड़ी को आशिरवात देगा मैं साथ रहूँगा लाजर को जिन्दा तु करेगा उस वक्त मैं मौजूद रहूँगा अब जानते हैं आप लोग कि येशु ने कहा पिता ये उचित घड़ी है तेरी महिमा प्रकट करने के लिए और इसी लिए उसने लाजर को जिन्दा किया इसलिए प्रभू से कहना मुझे कुछ बात करनी है आज आपसे वो आपको मशवरा देगा नौकरी क्यों नहीं मिलती? काम सफल क्यों नहीं होता? आपकी मजदूरी और महनत आशिश उसमें क्यों नहीं आती? आपकी फसल को किड़ा क्यों लग जाता है? टिड़ियां आपकी फसल क्यों खा जाती है? हमारे जानवर क्यों बचते नहीं है? प्रभू सब समझाएगा, सब बताएगा मुझे कुछ करनी है बात येसु आज तेरे साथ मुझे कुछ करनी है बात येसु आज तेरे साथ मैं जानता हूँ वह सरे लोगों के आशु इस वक्त निकल रहे हैं क्योंकि प्रभू आपको बता रहा है बेटा बेटा ओ बेटी तु इस जगा पे अधूरा है तु इस जगा पे अधूरी है तु जानना चाता है कि तेरे जीवन में आशिश क्यों नहीं है बरकत क्यों नहीं है तु जान अब मेरे पीछे चल अपना क्रूस उठा और मेरे पीछे चल रूका सुरूर दे मसा भर पूर दे अपना बना ले आज मुझे कुछ करनी है बाद येसु आज तेरे साथ मुझे कुछ करनी है बाद येसु आज तेरे साथ हलेलुया येशु की स्तुती हो येसु को धन्यवाद येसु की अरादना हो येसु की महिमा हो येसु को धन्यवाद हालेलुया, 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 हाल अपनी नौकरी के विशे में आपके दफ्तर में जहां पर आप काम करते हैं आपको सताया जाता है क्या आपने बातें की पूछा क्यों सताया जाता है क्या आपने पूछा क्यों मैं सफल नहीं होता हूं क्या आपने पूछा कि मैं संतान उत्पन क्यों नहीं कर पा रहा हूं क् कि मेरे परिवार में नशे की समस्य क्यों है क्या आपने पूछा कि मैं अपने जीवन में आद्यात्मिक उन्नति क्यों नहीं कर पा रहा हूं अगर पूछा है दिल से पूछा है तो जवाब अवश्य मिलेगा और अब प्रभु आपको जवाब देने के लिए जा रहा है जितने सवाल आपने पूछे हैं अब आप ध्यान से इसका जवाब सुनना पवित्र साक्रामेंट आपके सामने है प्यारे भाईयो और बेनो उसमें प्रभु येश्यु मौजूद है वो आज अपने दास के द्वारा वैसे ही बोलता है जैसे वो कफर नहूम और गलीलिया और येरुशलिम के और अनेक प्रांतों में गूम गूम कर बोला करता था क्योंकि आज वो अपने दासों की जुबान को इस्तेमाल करता और इस वचन के द्वारा आप से बातें करना चाता है और आपके सवालों के जवाब वो देना चाता है परमेश्वर का वचन हमें बताता है कि मसीयों के लिए परमेश्वर ने आशा में योजना बनाई उनके भविश्य की योजना बनाई और कहता है यर्मिया नभी के ग्रंथ में अध्याएं उन्तीस बद संख्या ग्यारा में कि मैं तेरे लिए तेरे आशा में भविष्य की योजनाओं को बनाता हूँ जब तू मुझे पुकारेगा जब तू मुझे डूंडेगा तो मैं तुझे मिल जाऊंगा और मैं तुझे ऐसी महान और रहस समय बातें बताऊंगा जिनको तू अभी नहीं समझता है यूँ नोट नोट नूट नूट अट अचान नाओ अचान अचान वह आपको बताएगा और कहता है अगर तुम विश्वास करोगे, अगर तुम उसे स्विकार करोगे, अगर तुम उसे ग्रहन करोगे, तो मैं तुम्हारा भाग्य पलट दूँगा, बोलो आमेन आलेलुया, येशु की सुती हो, येशु को धन्यवाद, येशु की अरादना हो, येशु की महिमा हो, येशु को धन्यवाद, हालेलुया, तो मसीयों को परमेश्वर ने किसके लिए बुलाया, उजुवल भविष्य के लिए, आशा मही जीवन के लिए, निराशा के लिए न उन्नती के लिए बुलाया अवनती के लिए नहीं उपर उठने के लिए बुलाया नीचे गिरने के लिए नहीं बुलाया परमेश्वर ने आपको चुना उसने अन्ने राष्ट्रों से आप लोगों को अलग किया क्यूंकि वो आपसे प्रेम करता था लेकिन इसराइली एक गल इस्राइलियों को जब वो मिश्र की दास्ता में थे परमेश्वर ने दस बड़े चमतकार दिखाए फिराउन ने भी वो चमतकार देखे और ग्यारवा चमतकार प्यारे भाईयों और मैंनों लाल सागर में परमेश्वर ने रास्ता बनाकर इस्राइलियों को वो चमतकार लेकिन इसके बावजूद भी वे लोग ईश्वर की बातों को समझ नहीं पाएं। इतने बड़े-बड़े चिन और चमतकार दिखाने के बावजूद प्यारे भाईयों और मेनों वे लोग परमेश्वर पर भरोसा करने में असमर्थ रहें। एक छोटी सी समस्या आ गई। समस्या ये थी कि वे लोग बोलते बहुत ज़ादा थें। और दूसरी समस्या ये थी कि वे निंदा करने में पीछे नहीं हटते थें। और तीसरी समस्या ये थी कि वे मूशा को बार-बार उसका अनादर करते थे। चोथी बात ये थी कि वे लोग ईश्वर पर भरोसा नहीं करते थे और वो लोग कहते थे कि हम यहाँ पर मर जाएंगे तू हमें यहाँ पर क्यों लेकर आया है अच्छा यही था कि हम मिश्र की गुलामी में थे वहाँ हमें मोटी मोटी हड़ियां और मांड से खाने को मिलता था हमारा पेट भर जाता था लेकिन हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं मर रहे हैं भूकों मर रहे हैं वे लोग निराश हो गए और प्रभू को अच्छा नहीं लगा प्रभू को अच्छा नहीं लगा यही बात मेरे और आपके जीवन में भी है हम नित प्रते दिन चमतकार देखते हैं लेकिन हमारी जुबान बंद नहीं रहती है इरश्या, दुवेश, निंदा, वाद विवाद, वचन के प्रती ये वचन ऐसे है, वो वचन ऐसे है, ये कलीसिया ऐसे है, वो कलीसिया ऐसे है अरे भाई, कलीसिया कोई सी भी हो वचन तो एक है, आत्मा तो एक है, प्रभु येशु एक है आप इन सारी बातों को भूल कर उस पवित्र तृत्व में पिता ईश्वर में, पुत्र परमेश्वर में और पवित्र आत्मा में विश्वास करेंगे तो आप उद्धार पाएंगे और इसके विश्य में प्यारे भाईयो और बैनों बाइबल हमें बताती है संत पालुस तिमॉथी को लिखता है कि आप लोग वाद विवाद में ना पडें एश्वर का वचन पयारे भाईयो और बैनों वाद विवाद का विशे नहीं है 秒 of the Lord is not a matter of debate the word of the Lord is not a subject of debate but it is to be honoured and to be trusted and believed और तब आप देखेंगे आपके जीवन में ये वचन काम करेगा क्योंकि संत पौलूस कहता है बहुत सारे लोग इन बातों के विशे में वाद विवाद करते करते अपना विश्वास खो बैठे हैं और आज ऐसी लोगों की दुनिया में कमी नहीं है जो इसमें खामियां खोचते हैं जो केवल वाद विवाद करने में लगे रहते हैं कि ये कैसे वो कैसे ये कहानी है वो कहानी है प्यारे भाईयों और बैनों यही बात परमेश्वर इसराइलियों को क्या करना चाहता था याद दिलाना चाहता था लेकिन वे लोग माने नहीं वे लोग माने नहीं और प्रभु ईश्वर ये कहता है बाइबल हमें बताती है गणना गरंत अध्याय 14 पत संक्या 28 में आपके लिए मैं पढ़ूँगा कि ये लोग कब तक मेरी निंदा करते रहेंगे ये लोग कब तक मेरी निंदा करते रहेंगे प्रभु का वचन कहता है प्यारे बाईो और बेनो क्योंकि प्रभु उनसे नरास था प्रभु उनसे नरास था क्योंकि वह लगातार उसकी निंदा कर रहे थे सुनिये ध्यान से प्रभु कहता है अपने अस्दित्व की शपत मैंने तुम लोगों को जो बातें कहते हुए सुना है उनी के अनुसार मैं तुमारे साथ वहवार करूंगा कहता है मैंने तुमें जो बातें कहते हुए सुना है मैं उनी बातों के साथ तुम्हारा न्याय करूंगा उनी बातों के साथ मैं तुम्हारे साथ वेवार करूंगा इसके पहले बचन में बत्संक्या 26 से मैं आपके लिए पढ़ूंगा प्रभू ने मूसा और हारून से ये कहा मैं कब तक इस दुष्ट समुदाए की शिकायतें सहन करता रहूं मैं इसराइलियों से अपनी शिकायतें सुन चुका हूं मैं इनके ही शब्दों के द्वारा इनके साथ बहवार करूंगा तो मैं समझता हूं कि समझ में आया होगा हमारे सवालों का जवाब मिला होगा कि हमारी जिन्दगी में उन्नती क्यों नहीं हो रही है क्योंकि परमेश्वर हमारी ही बातों के अनुसार हम से वहवार कर रहा है हम जैसा बो रहे हैं वैसा काट रहे हैं हम जैसा बो रहे हैं वैसा ही काट रहे हैं इसलिए प्यारे बाईों और बेनों हमारे जिंदगी में अगर अच्छा बो रहे हैं तो अच्छा हो रहा है बुरा कर रहे हैं तो बुरा हो रहा है इस विशे में आज प्रभु ने जो वचन दिया है प्यारे बाईों और बेनों वो ये हैं कि मेरे इन बच्चों से कहो जो बुराई करता है उसे उससे हानी होती है यदपी वो नहीं जानता कि वो कहां से आती है जो बुराई करता है उससे हानी होती यदपी वो नहीं जानता कि वो कहां से आती है गमंडी का उपहास और अपमान किया जाएगा और प्रतिशोद घात में बैठे हुए सिंग की तरह उसकी प्रतीक्षा करता है जो धर्मियों के पतन पर आनन्दित है वे स्वेम जाल में पसेंगे और वे मृत्यू से पहले वेदना से धुल जाएंगे हालेलुया हे प्रभु येश्व मेरे जीवन में मेरे परिवार में शांती आजाए चंगाई आजाए हालेलुया हालेलुया तो इसराइलियों की जीव बड़ी कड़वी थी इसलिए परमेश्वर उनके साथ वैसे ही क्या कर रहा था वहवार कर रहा था अब कैसा वहवार था उनके साथ सत्रा दिन की यात्रा सत्रा दिन की यात्रा चाली साल तक उन्हें गुमाता रहा और अठारा साल के उपर जितने भी बड़े लोग थे उन लोगों को सबको 40 सालों में उसने समाफ्त कर दिया उनको समाफ्त हो जाने दिया उसने नई पीड़ी को तैयार किया उनको वचन सुनाए मुशा के द्वारा, हारुन के द्वारा, उसके बेटों के द्वारा और उन्हें तयार किया और तब जाकर उनको प्यारे भाईयों और बेनों प्रतिग्यात देश की ओर ले गया सत्रा दिन की यात्रा, चालीस साल तक क्यूं? क्योंकि वो चाहता था कि ये शुद्ध हो जाएं, वो चाहता था कि मिश्र की गुलामी में रहकर जो तंत्र, मंत्र और अनेक प्रकार की बुराईयों को इन्होंने सीखा है इस मरू भूमी में ही उसका दमन हो जाएं और ये उससे आजाद हो जाएं अपनी जीब के कारण वे दोशी पाए गए इसलिए प्रभू का वचन ये कहता ये कब तक मेरी निंदा करेंगे निराशा का शब्द या डर या मृत्यू के विशे में वे लोग बोलते रहते थे हम तो मर जाएंगे निराशा उनके उपर पड़ी हुई थी वहां उनका धर्माचरण जो था वो समाप्त हो गया दे लॉस्ट देर राइचेसनेस जो थोड़ी बहुत राइचेसनेस थी वो उन्होंने निंदा करके समाप्त कर दी आज विश्वासी के जीवन में भी कहीं न कहीं पर कलीसियाओं में ये सबसे बड़ी बिमारी है प्यारे भाईयो और बेनो निंदा करने की प्रभु का वचन छोड़ कर एक दूसरे की निंदा करने की मैं बड़ा, वो छोटा, मैं बड़ा, ये छोटा, ये ऐसा, वो वैसा, आप छोड़ दीजिए इन सारी बातों को क्योंकि इससे आपका पतन होगा, उत्थान होने वाला नहीं और परमेश्वर आज यही वचन कलिसियाओं से कहता अपने दास के द्वारा ये कब तक मेरी निंदा करते रहेंगे, ये कब तक मेरी आज्या का उलंगन करेंगे, कब इन्हें होश आएगा इसलिए बाइबल कहती है, स्त्रोत संक्या 120 पत संक्या 2 से 4 में एक अपटी जिभा तुमें कौन सा दंड दिया जाए, तुमें तुम्हारे साथ और क्या किया जाए दसामिस्ट सेंस कि एक अपटी जीब तुझे कौन सा दंड दिया जाए तू पूरे शरीर को कंट्रोल करती है इनसान की पूरी जुन्दगी के उपर तेरा अधिकार है और तू इसे चलाती है, इसे तोडती है, इसे मरोडती है और बाइबल कहती है, इस जीव के अंतरगत, श्राप और आशिरवाद दोनों है इस जीव के अधीन, शुराप और आशिरवाद दोनों है बहलाई और मृत्यू दोनों इस जीव के अधीन है इसलिए मसी लोग, छुने हुए लोग, विश्वासी लोग आशिरवाद के लिए बुलाए गए है nhất लोगों को बलेस करने के लिए बुलाए गए है इसलिए प्यारे भाईों और बेनों प्रभु का वचन कहता है प्रग्या ग्रंथ अध्याए 28 पद संख्या 22 बहुतों को तलवार के घाट उतारा गया किन्तु जीवा ने कहीं अधिक लोगों का विनाश कर दिया है जीव ने कहीं अधिक लोगों का विनाश कर दिया है इसलिए प्रभु ये चाहता है कि हम सबसे पहले अपनी इस जीव को शुद्ध करें और आपके जीवन में शान्ती आएगी उन्नती आएगी आपके बच्चे दुर दिन नहीं देखेंगे उन्नती देखेंगे अगर आपक को आदेश दूँगा कि वो तुम पर उन्नती की वर्षा करेंगे तुम पर उन्नती की वर्षा करेंगे प्यारे बाईयों और वेनों बाइबल हमें बताती है स्त्रोत संक्या बावन पद संक्या चार में कि विधर्मी अत्याचारी तुम अपनी दुष्टता की धींग क्यो मारते हो, एक अपटी जीव तेज उस्तरे के जैसी हो तुम, कपटी जीवा हर विनाशकारी बात तुम्हे प्रिये है, और कई लोग अपनी जीव पर नियंतरण नहीं रख पाते हैं, इसलिए वे लोग क्या कर लेते हैं, अभी शेक खो देते हैं, अभी शेक खो देते हैं, they lose the anointing, why? because they utter उन बातों को बोलते हैं कि जो प्रभू को प्रिये नहीं है, जिनसे प्रभू को घ्रिना है, इस्राइली जीव खराब होने के कारण, 40 साल तक मरू भूमी में भटकते रहे, बताइए, और कोई कारण था, बाइबल में आप डूम सकते हैं, बहुत सारे कारण होंगे, लेकिन सबसे बड़ा कारण जो था, उनकी जीव खराब थी, वो निरंतर मूशा की निंदा करते थे, ईश्वर की निंदा करते थे, विश्वास नहीं करते थे, बार-बार यही कहते थे, हम मर जाएंगे, हम मर जाएंगे, और इसी निराशा में रहते थे, कभी आशा मैं जीवन के विशे में सोचा नहीं, उस परमेश्वर ने, जिसने बड़े-बड़े चमतकार दिखाए, और उन्हें लाल समुद्र से रास्ता निकाल कर पार करा दिया, फिर भी उन्हें समझ नहीं आया, कि वो परमेश्वर जो बादल के खंबे के रूप में उनके आगे चलकर रास्ता दिखा रहा था, प्रकाश के स्तंब के बीच के रूप में खड़ा होकर, उन्हें पीछे से क्या कर रहा था, प्रकाश दे रहा था, और फिराओं की सेना को रोके हुए था, उन्हें ये सब समझ में नहीं आया, यही दुरगती, आज बहुत सारे लोगों की है, प्यारे बाईयो और बेनों, इसलिए यदि आप चाहते हैं, कि परमेश्वर आपको ब्लेस करे, तो इन तमाम बातों से, हमें उपर उठना होगा, इन तमाम बातों से उपर उठना होगा, क्यूंकि बाईबल हमें कहती है, Acts of the Apostles, चाप्टर 16, वर्ट 31, येश्यू में विश्वास करोगे, तो तुम और तुम्हारा परिवार, मुक्ती प्राप्त करेगा, बलो आमें, हालेलुया, रभु का वच्चन कहता है, यदि तुम, इसा में विश्वास करोगे, तो तुम और तुम्हारा घराना, मुक्ती प्राप्त करेगा, हालेलुया, तो ऐसी परिस्तिती में परमेश्वर के पास हमें आने की आवशक्ता है इबरानियों का पत्र अध्याई चार पत्संख्या 16 प्रभु का वचन ये कहता संद पौलुस कहता भरोसे के साथ अनुगरे के सिहासन की ओर चलो जहां से हमें दया मिलती है जो हमारी आवशक्ताओं मे हमारी सहायता करती है ये कृपा हमारे लिए परियाप्त है हलाकि हम नहीं जानते कि ये कृपा कैसे हमें मिलती है आप दो गंटे अराधना में बिताते हैं दो गंटे मेडिटेशन में बिताते हैं आप शान्त रहकर एकांत में प्रातना करते हैं और आपके उपर प्यारे भ भर जाते हैं, वो कृपा हमारे भीतर कार्य करने लगती है, इसलिए येशु के पास आने की आवशक्ता है और वो हमारी जुबान, हमारी आखें, हमारे कान, हमारे होट और हमारे शरीर को शुद करेगा, कैसे वचन के द्वारा प्यारे भाईयों और बेनों, क्योंकि वचन मे द्वारा नहीं नहाने से कम साफ होते हैं नहाने से केवल साफ होते हैं बाहरी चीज हमारी साफ होती है आंतरिक मन इनर कॉंशिंस प्यारे भाईयो और बेनो जब तक परमेश्वर कृपा न करे वह पवित्र नहीं हो सकता इसलिए बाइबल कहती है कि जब तक इश्वर आपको अपनी और आकरशित ना करे आप में से कोई भी विश्वास करने वाला नहीं बन सकता इश्वर को हमें अपनी और आकरशित करने की जरूरत है और वो कब हमें आकरशित करता है जब वो हमारा उसा देखता है जब वो पचन पड़ा आपके लिए कि ईश्वर ऐसे लोगों की तलाश में रहता है कि कोई ऐसा सच्चा व्यक्ति मिल जाए जो परमेश्वर की खोज कर रहा हो जो उसे ढूंड रहा हो जो उसे ढूंड रहा हो मारकुस के शू समाचार अध्याय 9 पत्संख्या 4 में हम पड़ते हैं कि एक पिता येश्व के पास आया और बोला कि मेरा बेटा मिर्गी के दौरे के कारण क्या हो जाता है बीमार हो जाता है जब इसे मिर्गी के दौरा पड़ता है तो ये इधर उधर गिर पड़ता है मैं आपके लिए वचन पढ़ूंगा मार्कुस कसू समचार अध्याए 9 पतसंख्या 4 और उससे आगे हम प्रभु का वचन सुनेंगे पतसंख्या 14 अध्याए 9 पतसंख्या 14 जब वे शिश्यों के पास लोटे तो उन्होंने देखा कि बहुत से लोग उनके चारो और इकठे हो गए और कुछ शास्त्री उनसे विवाद कर रहे थे इसा को देखते ही लोग अच्छंबे में पड़ गए और दोडते हुए उन्हें प्रणाम करने आए इसा ने उनसे कहा पूछा तुम लोग इनके साथ क्या विवाद कर रहे हो बीड में से एक ने उत्तर दिया गुरुवर मैं अपनी बेटे को जो एक गुंगे अपदूत के वश में है आपके पास ले आया हूँ वो जहां कहीं उसे लगता है उसे वहीं पटक देता है और लड़का फेन उगलता है दात फीसता है और उसके अंग अकड जाते हैं मैंने आपके शिश्यों से उसे निकालने को कहा परंतु वे ऐसा नहीं कर सके इसा ने उत्तर दिया अविश्वासी पेड़ी मैं कब तक मैं सहता रहूं उस लड़के को मेरे पास ले आओ वे उसे इसा के पास ले आए इसा को देखते ही अपदूत ने लड़के को मरोड दिया लड़का गिर गया और फेन उगलता हुआ भूमी पर लोडता रहा इसा ने उसके पिता से पूछा इसे कप से ऐसा हो जाया करता है उ यदि आप कुछ कर सकें तो हम पर तरस खाकर हमारी सहायता कीजिए। ईसा ने उससे कहा यदि आप कुछ कर सकें विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ संभव है। यह आज का बचन है प्यारे भाईयों और बेनों कि जिस तरह से एक पिता अपने बेटे को येशु के पास ले आया समर्पित कर दिया। उसी तरह से आपको अपने बच्चों को येशु के पास लाने की आवशकता है। और येशु से कहने की आवशकता है कि देखिये प्रभू, ये बच्चा जो मेरी जिंदगी में आपने वरदान स्वरूप दिया है, इसको बच्चपन से ऐसा होता है, ये जिद्धी है, ये क्रोध करता है, ये नशा करता है, अनेक प्रकार की बुराईयों से ये पिडित है प्रभू, आप इस पर दया कर दीजिये, ये अनेक बुरी आदतों का शिकार है, इस पर दया कर दीजिये, प्यारे भाईयों और बेनों, हो सकता है कि आपके जीवन की दुखत घटना, जो आपको परिशान करती हो, प्रभू के पास लेकर चले आना, प्रभू से कहना कि अपना हाथ इसके उपर रख दे और ये चंगा हो जाएगा, हो सकता है ये दुख आपके जीवन में हो कि आपको प्यार नहीं मिला, हो सकता है पत्री का प्यार नहीं मिला, हो सकता है कि पिता का प्यार नहीं मिला, हो सकता है कि पिता का प्यार नहीं मिला है, तो प्रभू के पास चले आना और वो आपको चंगा कर देगा हो सकता है आपके बच्चे अच्छी पढ़ाई नहीं कर रहे हूं हो सकता है आपकी आप अपनी जिम्मेदारियों को अच्छे से पूरा नहीं कर पा रहे हूं तो प्रभु के पास आना हो सकता है प्राथना आप नहीं कर पा रहे हैं प्रभू के पास आने की आवशकता है प्यारे भाई और बेनों तभी वो हमारे जीवन में कार्य कर सकता है तभी वो हमारे जीवन में कार्य कर सकता है दो चीजें जरूरी है या तो हम प्रभू के पास चले और या फिर हमें लेकर जाया जाए दोनों इंपोर्टेंट है समझ में आरा है आप लोगों को दो चीजे इंपोर्टेंट है या तो हम स्वेम प्रभु के पास चले तौबा करे गुनाहों की माफी मागे उन्नती के लिए प्राथना करे सुख के लिए धन्यवाद दे दुख है तो कश्ट में है तो प्राथना करे और या फिर ऐसे व्यक्ति को उठा कर प्रभु के पास लेकर जाया जाए ये दोनों ही बाते थी और तीसरी और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है कि प्रभु तरस खाकर आपके घर में आ जाए प्रभु तरस खाकर आपकी परिस्थिती में आ जाए वातीनों उधारन आपके सामने रखना चाहूंगा प्यारे भाईयों और बेनों कि जब हम प्रभु के पास जाते हैं तो वो ब्लेस करता है उसका एक उधारन नाकेदार और फरिजी मंदिर में प्राथना करने के लिए गए नाकेदार जो अपने आपको पापी समस्ता था वो प्रभु के पास गया उसने प्रार्थना किया उसने अपने गुनाहों के लिए माफी मांगी उसने अपने गुनाहों के लिए मापी मांगी छाती पीटी और येश्यू ने कहा तुम जानते हो कौन इन में से अपने पाप शमा करवा के वापस गया इस नाकिदार ने जो छाती पीट पीट कर ये कह रहा था प्रभू मुझ पापी पर देया कर एक दूसरा उधारन इसी के स्वरूप कि जब प्रभू शिमोन के घर में बैटे हुए थे वहाँ पर एक स्त्री आई जिसका जीवन बड़ा विगड़ा हुआ था जो अपने जिंदगी में बहुत सारे लोगों के द्वारा शोशित की जा चुकी थी वो रोती रहती है रोती रहती आशु बहती रहती है प्रभू से प्रभू उसको आशीश प्रदान करता है और दूसरी परिस्तिती की ऐसे लोगों को जो स्वेम जाने में असमर्थ है प्रभू के पास कोई उन्हें ले कर जाता है या उनके लिए कोई इंटरसेशन करता है या उनके लिए कोई मद्धेस्ता करता है या उनके लिए कोई प्राथना करता है जब एक अरदांग रोगी को जो गाओं में अपने घर की बाहर चारपाई पड़ पड़ा रहता है लोग उसका उपहास करते होंगे शायद उसका मजाक भी उड़ाया होगा लिखा है वचन में प्यारे माईयो और मैंनो कि वहां के चार कुछ लोगों ने सुन्ना ध्यान से जो वचन इस्तेमाल किये गए है कुछ लोगों ने चार व्यक्तियों के द्वारा अर्दांग रोगी की चार पाई को उठवाया अब कुछ लोगों का जिक्र वहां पर हुआ है तो वहां पर दो से अधिक लोग होंगे जब कुछ लोगों की बात आती है और उन लोगों ने ईश्वर के वचनों को सुना होगा येशु के कामों को देखा होगा तो उन लोगों ने चार लोगों को बुलवाया और उनसे कहा कि चार पाई उठाओ और ले चलो वे लोग लेके गए और येशु जिस घर में थे जब उनको रास्ता नहीं मिला तो उन्होंने छट खुलवाई और उसकी चार पाई नीचे उतरवा दी येशु ने क्या कहा? उस पर तरस खाकर वो दूर से ही पहचान गए जान गए कि इसकी ये बिमारी इसके पापों के कारण है तो प्रबू ने कहा तेरे पाफशमा होगे हैं लोग अस्मंजस में पढ़ गए कि आखिर ये कौन है जो पाफशमा करता है पाफशमा करने का दिकार केवल ईश्वर को है तो उसने का क्या अधिक से है यह कहना कि तेरे पाप शमा हो गए या फिर यह कहना कि अपनी खाट उठा और घर जा यह एक दूसरा उधारन था जब हम किसी को ले कर आते हैं जब हम किसी के लिए प्रार्थना करते हैं जब हम किसी के लिए इंटरसेशन करते हैं जब माता कलीशिया नित्य प्रत दिन यूकरिस्त संसकार के दुआर और अराधना के दुआरा पूरी कलीशिया के लिए देश के लिए पुरोहितों के लिए इंटरसीड करती है उनके यह बिच्वई करती है तो वो उनके ऊपर दया करता है वो उनके ऊपर दया करता है एक तीसरा उधारण प्यारे भाईयो और वेनो बेटसाइदा के कुंड के पास वहाँ पर एक अर्दांग रोगी पड़ा हुआ था बाइबल में बताती है योहन के सुसमचार अध्याए पा इसा यहूदियों के किसी पर्व के अवसर पर कहा गए यरुशलम गए यरुशलम में बेड़ फाटक के पास एक कुंड है जो इबरानी भाशा में बेतसेदा कहलाता है उसके पांच मंडप है उनमें बहुत से रोगी अंधे लंगडे और अर्दांग रोगी पड़े हुए थे क्योंकि वो देखते थे कि अगर पानी कुंड का पानी हिलेगा दूट उसको आकर हिलाएगा तो जो सबसे पहले उसमें प्रवेश करेगा वो चंगा हो जाएगा अब ध्यान से सुनना इस बात को तो वे पानी के लहराने की राह देख रहे थे क्योंकि प्रवु का दूट समय समय पर कुंड में उतर कर पानी हिला देता था पानी के लहराने के बाद जो सबसे पहले कुंड में उतरता था चाहे वक किसी भी रोग से पेड़ित क्यूं ना हो अच्छा हो जाता था वहाँ एक मनुष्य था जो 38 वर्षों से विमार था येसु ने उसे पड़ा हुआ देखा और ये जानकर कि वो बहुत समय से इसी तरह पड़ा हुआ है उससे कहा क्या तुम अच्छे हो जाना चाते हो रोगी ने उत्तर दिया महोदे मेरा कोई नहीं है जो पानी के लहराते ही मुझे कुंड में उतार दे मेरे पहुँचने से पहले ही उसमें कोई और उतर पड़ता है इसा ने उस से कहा उठकर खड़े हो जाओ, अपनी चार पाई उठाओ और चलो, उसी जण वह मनुष्य अच्छा हो गया और अपनी चार पाई उठाकर चलने फिरने लगा, बोलिये आमेन, हालेलुईया, हालेलुईया, हे प्रभु येशू, मैं आपको धन्यवाद देता हू आप मेरे जीवन में अनेक चिन और चमतकार प्रकट करते हैं, हालेलुईया, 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 तो मैं तीसरा उधारन आपको दे रहा हूँ, शायद आपको समझ में आया होगा, सुनिए ध्यान से, कुंड के पास कितने लोग थे, कितने लोग थे, कितने लोग लिखा है बहुत सारे लोग थे लंगडे लूले जो चंगे हो जाने चाहते थे वो क्या करते थे कुंड के पास पड़े रहते थे ताकि स्वर्ग दूद जब पानी को हिलाए तो वो लोग उसमें जाकर क्या हो जाएं डूब की लगाले और चंगे हो जाएं इतने लोगों को छोड़ कर येशु की द्रिष्टी एक ही व्यक्ती पर पड़ी और उसने उसे संबोधित किया कहने का मतलब ये है दे लोड डिसाइड़ तो हील हिम प्रभु येशु ने निरने लिया क्यों लिया निरने उसकी दशा को देखते हो है उसके रिपेंटेंस को शायद देखते हो है हो सकता है वो बहुत आर्थ निवेदनों के साथ वहाँ पर पड़ा हो हो सकता है जैसा उसने कहा कि मेरा कोई नहीं है उसकी मजबूरी थी कि उसका कोई नहीं था जो उसको उठा कर कुंड में डाल दे तो जिसका कोई नहीं है उसका प्रभू है ये प्रभू येशु ने यहाँ पर प्यारे भाईयों और मैंनों सिद्ध किया कि जिसका कोई नहीं है उसका मैं हूँ और येशु ने निरने लिया इतने लोगों को वहाँ पर छोड़ कर उसने इस 38 बरस के अर्दांग रोगी को चंगा किया कुंड में जाने की जरूरत ना पड़ी उसने कहा उठो और चलो और उसी चंड प्यारे भाईयो और बेनो वो उठ बैठा तो जब प्रभू निरने लेता है आपको चंगा करने का आपको ब्लेस करने का तो कोई भी नहीं रोक सकता है when he decides to bless you no one can stop my dear brothers and sisters ये एक विश्वासी के मन में एक विश्वास होने की आवशकता है और इसके लिए मुझे और आपको प्रयास करने की आवशकता है नित प्रतिदिन हमें प्रयास करने की आवशकता है नित प्रतिदिन हमें प्रयास करने की आवशकता है तो प्रभू आज हमारे घर में है आज कहना, आज मांगना, आज बोलना कि आपको क्या चाहिए धन्यवाद देते जाना अपनी जीवन की परिस्थिती के लिए निराशना हो प्रभू कहता है धारस रख और मुझ में विश्वास कर और ईश्वर में भी विश्वास कर आईए हम कुष्ठन मौन होकर प्रभू की स्तुती करें, अराधना करें और अपने इस जुवान को और इंद्रियों को हम शुद करें, प्रभू को हम पुकारें और वो हमें आशीश प्रदान के लिए सुना मही सबसे अलग है ये सुना मही सबसे अलग है इस नाम में है मिलती हमें शान्ती और प्रेम ये सुना मही सबसे अलग है ये सुना मही सबसे अलग है जो जितना इस नाम को गुन गुनाते हैं दर्द की गहराईयों में चैन पाते हैं जो जितना इस नाम को गुन गुनाते हैं दर्द की गहराईयों में चैन पाते हैं ये सु तेरा आला उंटे सारो जहां रोगियों को पापियों को सहारा देता ये शुना ये सु नाम ही सबसे अलग है ये सु नाम ही सबसे अलग है बोलो प्रभु ये सु मसीग नाम की जैन सबको ये सु की प्रभु आपको आशिश दे जो आज का जो वच्छन हमने सुना है वो हमारे जीवन में सो गुना साथ गुना और सतर गुना फल लाएं मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस लिंक को मित्रों के साथ अवश्य साजह करें और नित्य प्रते दिन हमारे साथ मिलकर प्रभु की अराधना करें और प्रभु आपके परिवारों को उन्नती प्रदान करेगा आध्यात्मिक उन्नती प्रदान करेगा